भारत की पहली पैरा-रोइंग खिलाड़ी जम्मू कश्मीर से है। 36 साल की KritikaKhanna की कहानी अपने आप में कई महिलाओं के लिए एक आदर्श और संदेश है कि चुनौतियों का सामना करना और फिर उन्हें पार करना ही जीवन का सही मूल्य है। देश की पहली पैरा-रोइंग खिलाड़ी जिसने एशियन गेम्स में देश के लिए कांस्य पदक भी जीता। कृतिका की दाईं टांग आज से 20 साल पहले एक सड़क हादसे में चली गई थी। वो सिर्फ 16 साल की थी जब उनके साथ ये दुखद हादसा हुआ, लेकिन कृतिका ने हार नहीं मानी और कुछ महीने अस्पताल में बिताने के बाद कृतिका ने अपने जीवन की नई पारी की शुरुआत की।
इस विमेन डे हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक ऐसी महिला की कहानी जो महिला दिवस पर देश की कई महिलाओं के लिए मोटिवेशन साबित होगी। हमारे साथ हैं भारत की पहली पैरा-रोइंग खिलाड़ी KritikaKhanna, जिनका आज से 20 साल पहले एक रोड एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद उन्होंने लाइफ से हार नहीं मानी, बल्कि ज़िंदगी में और तेज़ी से आगे बढ़ी। तो हमारे साथ कृतिका है, उन्हीं से जानते हैं उनकी कहानी क्या है और वो किस तरह से इसे जो है अपने सपनों को पूरा करके आगे बढ़ रही है। कृतिका, सबसे पहले आप इंडिया की पहली पैरा-रोइंग प्लेयर हैं। पैरा-रोइंग किस तरह से आइडिया आया कि पैरा-रोइंग में आना है और किस तरह से आप जो है आगे बढ़ी?
ये एक अपॉर्चुनिटी मुझे कुछ साल के बाद मिली थी एक्सीडेंट के, और हमारी रोइंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी गई थी to represent my country and start para rowing. तो ये अपॉर्चुनिटी इस तरह से आई थी कि हमारे एक मेंटोर हैं कर्नल गौरव दत्ता, वो एक ट्रायथलीट हैं, वो भी एम्प्यूटी हैं और वो हमारी कंट्री के लिए ऐसे बहुत से पैरा एथलीट्स को ऑन स्टेज लेकर आते हैं। तो I was given an opportunity by him और उन्होंने ही मुझे इस प्लेटफॉर्म पे लाया और इंट्रोड्यूस करवाया पैरा-रोइंग से।
पैरा-रोइंग में आने के, आने से पहले आपको पैरा-रोइंग के बारे में पता था या जब आपने ज्वाइन किया उसके बाद सब कुछ सीखा, उसके बाद आगे बढ़ी? और ये कितनी टफ गेम है, ये वर्ल्ड की शायद थर्ड या फोर्थ टफेस्ट गेम मानी जाती है, तो टफ चैलेंज कैसे लिया?
ये काफ़ी हाई एंड्योरेंस गेम है और थर्ड टफेस्ट स्पोर्ट है। तो जिस समय मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी गई थी तो I had three months to prepare for it और मुझे बताया गया था कि इसके बारे में स्टडी कर लो। बचपन में हमने रो रो रोई और बोट तो बहुत बार सुना था, लेकिन बोट चलाना <laughs> कभी सोचा नहीं था। But of course I was trained by Indian Army, rowing federation के साथ ही, और I learn para rowing with them and I started with the Indian Army. तो मेरे लिए एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग भी थी, बिकॉज जब आप देश के जवानों के साथ रोइंग करते हैं या कोई भी स्पोर्ट खेलते हैं तो आपके देश के लिए जज्बा और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो पैरा-रोइंग इस तरह से इंट्रोड्यूस हुआ और इसी तरीके से मुझे भी।
किस ईयर में आपने पैरा-रोइंग में स्टार्ट करा और कितना समय लगा आपको ट्रेनिंग करने में और पहला कंपटीशन कब हुआ?
पहला कंपटीशन हुआ था 2019 में, लेकिन उससे पहले 2018 में मुझे एशियन गेम्स के लिए बुलाया गया था। बट अनफॉर्चुनेटली उस दौरान हम थ्री मंथ्स की ट्रेनिंग के बाद वो कंटिन्यू नहीं कर पाए थे। और 2019 में फिर वेरी फर्स्ट कंपटीशन आया विद एशियन चैम्पियनशिप और उसमें we represented our country for the very first time and we won a bronze medal.
जब आपका कंपटीशन था उस समय आ, कितना बड़ा चैलेंज लग रहा था इंटरनेशनल लेवल पर इस गेम को खेलना, जो कि बहुत टफेस्ट गेम भी है, और उसमें फिर कंपटीशन के दौरान सब कैसा रहा?
एक तो बड़ी अच्छी जो पॉजिटिविटी वाली बात होती है, जब आप वहाँ पे सारे पैरा एथलीट्स को देखते हैं तो बड़ा ही पॉजिटिव एटमॉस्फेयर होता है। और जब आप एक इंटरनेशनल लैंड पे होते हैं, वहाँ पे कृतिका खन्ना एग्जिस्ट नहीं करती है, वहाँ हमें बुलाया जाता है टीम इंडिया। तो जब आपको वो टीम इंडिया बोल देते हैं ना, तो यू शोल्डर हाई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तो वो एक ऑरा ही डिफरेंट होता है आपका अपने देश के प्रति, बिकॉज़ आप पूरा का पूरा अपने देश को रिप्रेजेंट करके इस समय एक इंटरनेशनल लैंड पर खड़े हैं। तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जब आप ले लेते हैं तो फिर कोई चैलेंज आपको बड़ा नहीं लगता, सिर्फ झंडा दिखता है और आपका गोल दिखता है आपको।
उसके बाद अभी फर्दर कोई फ्यूचर में कौन सा कंपटीशन है, क्या प्रेपरेशन चल रही है?
एट प्रेजेंट तो मैं इंडोर रोइंग ही अभी प्रिपेयर कर रही हूँ, बट बिकॉज़ uh, मैं पीछे अभी एक प्रोस्थेटिक uh, मेरा थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा था, उस फेज़ से अभी मैं निकलने की कोशिश कर रही हूँ। Very soon I will be back on track and yes, Olympics is the target.
थोड़ा सा बैकग्राउंड पे चलते हैं। एक्सीडेंट कब हुआ था, कैसे हुआ था, वो कितना टफ समय था और उसके बाद उसमें से कैसे बाहर निकले?
मेरा एक्सीडेंट 2003 में हुआ था। It was a road accident और मेरा एम्पुटेशन उसी समय हो गया था और सेम डे ही मुझे हॉस्पिटल में भी अबव नी एम्पुटेशन कर दिया गया था। ऑलमोस्ट अ मंथ मैं हॉस्पिटल में थी और वापस अब बैक ऑन फुट आने में it took almost six months. और फिर उसके बाद छोटे बच्चे की तरह दोबारा चलना सीखा, हर चीज़ के साथ, क्रचेस के साथ। खुद को एम्ब्रेस करना, खुद को एक्सेप्ट करना बहुत बड़ा चैलेंज था। सबसे बड़ा चैलेंज लोगों की नज़रों में तो I had lost it completely, because जब हॉस्पिटल भी सबसे पहले लोग आते थे तो कहते थे अरे बाप रे, इसकी ज़िंदगी तो ख़त्म हो गई अब कम्प्लीटली। तो वो चीज़ें सुनना और फिर खुद को एक्सेप्ट करना और फिर फैमिली के सपोर्ट के साथ जब आप बाहर निकलते हो तो फिर दुनिया ही अलग होती है आपके लिए।
रोड एक्सीडेंट के बाद डबल जो है एनर्जी के साथ आप आगे बढ़े, तो ये सारी मोटिवेशन कैसे आई? स्टार्ट फैमिली से हुआ या फ्रेंड्स ने किया, किस तरह सा सपोर्ट रहा और फिर आगे कैसे प्लान किया कि अब लाइफ को नई प्लानिंग करनी है लाइफ के लिए?
uh, मेरी फैमिली का बहुत बड़ा सपोर्ट था। मेरी mother was always there for me, मेरा भाई, मेरे पापा सब मेरे साथ हमेशा से रहे हैं और uh, मैंने खुद को सबसे पहले उनकी नज़रों से देखा है बजाय सोसाइटी की नज़रों से देखने के। और उन्होंने कभी भी मुझे किसी चैलेंज को एक्सेप्ट करने से या आगे बढ़ने से रोका नहीं है। They are always there और हमेशा से वो एक चीज़ कहते हैं कि बस रुकना नहीं, चलते रहो, चलते रहो, नो मैटर व्हाट, चलते।
Thank you very much Kritika हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो कृतिका के हिसाब से मोटिवेशन ये नहीं है कि भगवान ने आपसे कुछ छीना है, बल्कि मोटिवेशन ये है कि भगवान ने आपको बहुत कुछ दिया है और ये बहुत कुछ जो भगवान ने आपको दिया है ये आपकी मेहनत के और आपके हार्ड वर्क के बूते पर दिया है और इसे आगे लोगों तक पहुंचाना ही सही में जज्बा कहा जाता है। Deepak Khajuria, daily post, Jammu.
Daily Post, Punjab, Haryana, Himachal. Journalism of Hope.